नमस्कार दोस्तों, pm kisan samman nidhi yojana को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। दोस्तों, अगर आपके अकाउंट में भी pm kisan samman nidhi yojana का पैसा नहीं मिला है तो आप किस तरीके से जो है कहां पे शिकायत दर्ज करके जल्द से जल्द इसका समाधान करा सकते हैं। इसी के अलावा दोस्तों, अगर आपको pm kisan samman nidhi yojana की एक भी किस्त नहीं मिली है तो आप क्या समाधान करके जो है किस्त प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा आग्रह करूंगा,
वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले प्राप्त कर पाएं।
तो दोस्तों देख सकते हैं pm kisan samman nidhi yojana को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट। pm kisan yojana खाते में नहीं आ रहे हैं छः हज़ार रुपये, तो दोस्तों यहाँ करें शिकायत, जल्द होगा समाधान। दोस्तों अगर आप भी आपके पास भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का खाता है और अगर आपने अप्लाई किया हुआ है लेकिन आपको किसी भी कारणवश से पैसा नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप जो पैसा जो है आपको ज़रूर मिलेगा। बस इसके लिए आपको केंद्रीय कृषि मंत्रालय यानी कि जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर है वहाँ पे जाके इसकी जानकारी देनी होगी। अगर आप केंद्रीय कृषि मंत्रालय में शिकायत करते हैं तो वहीं बैठे अधिकारी आपकी समस्या को गंभीरता से लेकर तुरंत इसका समाधान करने में जुट जाएंगे। तो दोस्तों आपको बता दें, अगर आपके पास प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का अकाउंट है और किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो दोस्तों आप जो है इसके लिए जो हेल्पलाइन फ़ोन नंबर जो है वहाँ पे भी आप जो है अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं, आपकी सुनवाई जो है की जाएगी। प्रत्येक सोमवार से लेकर शुक्रवार तक pm kisan हेल्प डेस्क पर आप अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। आप सरकार के दिए गए फ़ोन नंबर जो हेल्पलाइन नंबर हैं, टोल फ्री जो नंबर हैं, वहाँ पे भी आप अपनी शिकायत दर्ज करके इसका समाधान कर सकते हैं। ये हेल्पलाइन नंबर जो है मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उपलब्ध करा दिया है, तो आपको इन हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आपको जानकारी ज़रूर देनी है। दोस्तों pm kisan yojana की किस्त के तौर पर देश में अब तक जो है करीब ग्यारह पॉइंट सत्रह करोड़ किसानों को करीब पचानवे हज़ार करोड़ रुपए से अधिक रुपए किसानों के बैंक अकाउंट में जमा किए जा चुके हैं। दोस्तों इन नंबरों पे आप जो है शिकायत कर सकते हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का पैसा अगर आपके अकाउंट में नहीं आ रहा है तो आप इन हेल्पलाइन नंबर पर शिकायत दर्ज कर सकते हैं। लाभ से वंचित किसान जो है टोल फ्री नंबर पर शिकायत कर सकते हैं। ये टोल फ्री नंबर आप देख सकते हैं one eight double zero double one double five two double six. इसके अलावा pm kisan हेल्पलाइन नंबर पर आप अपनी समस्या बता सकते हैं और हेल्पलाइन नंबर दूसरा हेल्पलाइन नंबर है one double five two six one. इसके अलावा pm kisan लैंडलाइन नंबर है zero one one two double three eight one zero nine two और zero double one two double three eight two four zero one. इसके अलावा ईमेल आईडी पर भी आप अपनी समस्या दर्ज करा सकते हैं। ईमेल आईडी है pm kisan I C T at G O V dot in. तो यहाँ पे आप जो है अपनी कंप्लेंट, अपनी शिकायत दर्ज करके इसका समाधान प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि नंबर काफ़ी बिजी रहता है, काफ़ी अलग अलग क्षेत्रों से कॉल आता रहता है, तो आपको बार बार ट्राई करते रहना है। सोमवार से शुक्रवार तक आप कभी भी जो है हेल्पलाइन नंबर पर अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। शनिवार रविवार का अवकाश रहता है, तो आप सोमवार से शुक्रवार के बीच में अपनी शिकायत दर्ज कीजिएगा। इसके अलावा कोई भी समस्या आ रही है इसके अलावा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका समाधान आप तक पहुंचा सकूं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो भी समस्या आ रही हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और चैनल पर नए हो तो रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें।